अरे रो क्यों रे मम्मी? रो मत। इतनी अच्छी जगह जा रहे हैं अपन।
इसलिए निकाली हूँ क्योंकि मैं जिस तरीके से मेरे अल्लाह ने मुझे ज़िंदगी दी, जिस तरीके से दुनिया में भेजा, मैं उसी तरीके।
Hello everyone, welcome back to the channel success story. तो चलिए बात करते हैं एक बार फिर से saira sattani की। एक समय था जब सब लोग saira sattani के अगेंस्ट में खड़े थे, बहुत कुछ उनके बारे में बोल रहे थे, वो एकदम अकेली पड़ गई थी। और वो अपनी लाइफ में ही, अपनी वीडियो में ही बताती है कि जब सना का, सना और इमरान अयूब शेख के साथ बैठ के उनके बारे में बात करती थी तो उनका बहुत कलेजा जलता था और वो बहुत दुखी होती थी इन सब चीज़ों को देख के, वो खून के आंसू रोती थी। लेकिन उन्होंने इन सब बातों के लिए सब्र किया और अपने खुदा पर इन सब चीज़ों को छोड़ दिया और मौका जब समय आया तो उनके खुदा ने उनके लिए हेल्प भेजी। और वही सना और इमरान जो एक साथ अयूब शेख के साथ मिलके उनके बारे में बात करते थे, उन्हीं के थ्रू सारी सच्चाई बाहर भी निकल के आ गई और एक बार फिर से saira sattani फूट फूट के रोने लगी। और वो रो-, खुशी के आंसू भी हो सकते हैं या फिर तकलीफ़ के भी हो सकते हैं, क्योंकि जहां एक तरफ उनकी सच्चाई बाहर आ रही थी तो एक तरफ उनका दिल भी टूट रहा था, क्योंकि उन्होंने यही विश्वास किया था कि उनके हस्बैंड कभी भी उनके बारे में कुछ गलत नहीं बोल सकते। लेकिन जब रिकॉर्डिंग बाहर आई तो उनका दिल टूट रहा था। हालांकि उनके बारे में बहुत सारे लोग सपोर्ट में आ रहे थे, लेकिन एक औरत का जो विश्वास है वो अपने हस-, हस्बैंड के ऊपर से जा रहा था, इसलिए वो कल बहुत फूट फूट के रोई। और इसके साथ साथ ही उन्होंने अपने बालों को, अपने नेल्स को, जो भी चीज़ें उनको लोग उनके बारे में बोलते थे वो सब चीज़ों को निकलवाया और वो अभी जा रही है उमरा करने। अभी मुझे ये तो नहीं पता है कि ये उमरा क्या होता है, लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि मुसलमानों में उमरा की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा वो इस चीज़ को मानते हैं और अपनी ज़िंदगी में इन सब चीज़ों को करना चाहते हैं। इसका क्या मीनिंग है मुझे नहीं पता है, अगर किसी को पता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं ताकि मैं इस चीज़ को भी एक्सप्लेन कर सकूं और समझ सकूं। हालांकि ये चीज़ बहुत ही रिस्पेक्टफुल होती है, बहुत ही अच्छी होती है, लेकिन फिर भी जब मुझे इस बारे में पता नहीं है तो मैं इसकी चीज़ के ऊपर बोलूँगी नहीं। तो अभी जब वो उमरा जाने वाली थी उसके बा-, उससे पहले ही उन्होंने बहुत सारे लोगों से माफ़ी मांगी, अपनी यूट्यूब फैमिली से, इंस्टाग्राम फैमिली से और जितने भी लोगों से उनका दिल दुखाया उन सब लोगों से उस, उन्होंने माफ़ी मांगी। उन्होंने सना और इमरान से भी माफ़ी मांगी और उन्होंने गोल्डन ग्रुप से भी माफ़ी मांगी। ये सब चीज़ें उन्होंने इसलिए किया क्योंकि जो चीज़ वो करने जा रही थी उससे पहले मैंने सुना है कि सब लोगों को माफ़ करना चाहिए, उसके बाद ही ये सब चीज़ें एक्सेप्ट होती है जो करने के लिए वो गई थी। और बहुत से टाइम पे उनको मतलब ये सब चीज़ें करनी थी। वो चाहती थी कि वो अपने हस्बैंड के साथ करे, लेकिन जो भी हुआ उनके खुदा की इच्छा से हुआ, वो यही सब चीज़ें बिलीव करती है। तो कल जब वो रोई तो मुझे तो एक ही चीज़ समझ आई कि एक शायद एक आँसू ये भी हो सकता है कि उनके खुदा ने उनकी हेल्प की है कि जो लोग एक समय पे उनकी सब सब डिफेम कर रहे थे तो आज सब लोगों के नज़रों में उनकी इज़्ज़त बढ़ गई है और ये इज़्ज़त देने वाले सिर्फ उनके खुदा है। कोई इंसान, कोई मनुष्य किसी को कभी इज़्ज़त दे नहीं सकता जब तक ऊपर से ऑर्डर ना आए। तो ये एक खुशी के आँसू भी हो सकते हैं। दूसरे एक आँसू ये भी हो सकता है कि चलो उनका घर संसार जो भी उन्होंने सोचा था बचाएंगी, जब जैसा भी उन्होंने आगे लाइफ के लिए चाहा था कि ज़िंदगी अभी अपने हस्बैंड के साथ बिताऊंगी, खुशी खुशी रहूँगी, अपनी बच्चों की शादी कराऊंगी, लेकिन फिर से वो अकेले हो गए। ये सब चीज़ों उनके मिक्स फीलिंग थी जिसकी वजह से वो रोए। और तो कह, क्या कहना है, आप लोगों ने वो वीडियो देखी होगी, आपका क्या कहना है इस बारे में आप मुझे कमेंट बोल बता, मैं बता सकते हो। और हाँ, जो मैंने उमरा के बारे में पूछा है तो प्लीज़ मुझे जितने भी मेरे मुस्लिम भाई बहन हैं जो मेरे चैनल को देखते हैं, मैं सब रिलीजन की रिस्पेक्ट करती हूँ और सबसे ज़्यादा मैं रिस्पेक्ट करती हूँ जो इंसान के अंदर एक फ़ेद होता है, चाहे वो किसी भी मज़हब का क्यों ना हो, किसी भी धर्म का हो, जाति का हो, जो उसका फ़ेद होता है जिसके ऊपर भी वो रखता है, उस फ़ेद की मैं बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, क्योंकि वो विश्वास ही इंसान को जीने के लिए राह दिखाता है, जीने की हिम्मत देता है, आगे बढ़ने की हिम्मत देता है, कठिनाइयों से ऊपर निकलने की हिम्मत देता है। जब इंसान तकलीफ़ से होके जाता है तो वो एक विश्वास ही होता है जो उसको सहारा देता है। बाकी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Hello everyone, welcome back to the channel success story.
video बहुत लंबी हो रही है और जिसको मेरी वीडियो पसंद आती है प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें।
तो चलिए बात करते हैं सना खान के ऊपर। सना खान ने पिछले दिनों अपनी एक वीडियो में सायरा सत्तानी से माफ़ी मांगी, जिसके बाद आ, मतलब।
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।